गोड़ी उनिंग आल आप आप सभी कायम के साहों क्लासे में स्वागत है आज ये बिश्च के भोगोल का आखरी लेक्चर और आखरी लेक्चर का नाम है 21 जो कि मानचित्र और विवित से रिलेटेड है मैपिंग और मिसलीनियस तो इसमें जो NCRT सार्शंग्रा महस बनवाल की चल रही है इसमें जो बिश्च के भोगोल का ये आखरी लेक्चर है इसको हम लोग देख लेते हैं और आपने कमेंट करके बताईएगा कि आगे जो है आपको वीडियो शाइंस की चाहिए या जो है परियावरानियों परस्तिति हमें लग रहा है कि तीन से चार वीडियो मे कि ओफ़ळें इसके बाद हम लोग साइंस पर चलते हैं और जो लोग चेनल पर पहले बाते हैं दोस्तों वह को लाइक शेक है और सिर्गर melon के साथ जरूर करें तो देर न करते होए वीडियो को शुरु करते हैं और वीडियो में जो है आपका जो पुएंट है दोस्तों इस इस इसे बहुत अगला जो point है वो कहः रहा है कि आईसो बाथ क्या दरसाती है? तो आईसो बाथ जो है वो समुन्दर के भीतर समान गहराई वाले छेतरो को दरसानी के रिए आईसो बाथ रेखा का प्रियोग किया जाता है. अगला जो point है उच्छा वच उच्छा वच जो है ये उच्छा वच दिखाने का सबसे सही माध्यम कौन सा है तो उच्छा वच दिखाने का सबसे सही माध्यम जो है वह समोच रेखा अगला है बरसा मापी यंत्र क्या कहते हैं बरसा मापी यंत्र को क्या कहते हैं तो जो बरसा यहां से बनते ही बनते हैं, एक से तो कोश्चन आपको देखने को मिलते हैं हार एकजामों में, तो मांचित की जो रेखा है इनको देख लेते हैं, समोच रेखा पहला है, इस समोच रेखा क्या है, तो समोच रेखा जो है, शमान उचाए वाले बिंदों को मिलाने वाली रेख होती है उसे समदाव रेखा के नाम से जाना जाता है आइसो बाथी थर्म रेखा जो है यह समुंद्र के जल में शमताप रेखा है और अगला है आइसो डॉपन रेखा यह समान परिवहन लागत रेखा के नाम से जाना जाता है और आइसो जियो थर्म जो है यह पित्वी के अं हेल रेखा यह सवान शोर्या तबकि अवद को मिलाने वाली रेखा जो है व को आइसी हेल रेखा है शम वरसा जो रेखा है मस्फर और यह शमान हीम अच्छानों को जोरने वाली रेखा आईसो निफ के नाम से जाने जाती है शम मेग रेखा जो है ये शमान को आउसत मेगा अच्छानता वाले अच्छानों को जोरने वाली रेखा कहते है आईशोफाइट रेखा जो है यह शमान उचाई वाली बनश्पती की रेखा को बताया गया है और सब्भूकम पिये जो रेखा है यह क्या गाम करती है यह समान भूकम पिये परीवर्त को मिलाने वाली रेखा है तो यह हो गयا और आगे हम लोग देखते हैं कि समताप रेखा जो समान ताप वह उख़ाय वाले अस्थारों को मिलाने वाली रेखा है और अगला है आईशो नोमल लेखा यह शमताप यह बिशंगती की रेखा है और आईशो क्लाइं जो रेखा है वो समान चुमबकिये नत की रेखा है अगला है आईसो जो गलास रेखा है वो किसी प्रकार, किसी पर्देश स्वरी किसी पर्देश में भासाओं को बिभग्ट करने वाली जो शीमा रेखा है उसे आईसो गलास के नम से जाना जाता है जनसंख्या जो चार्ट है ये जनसंख्या आज के लिए तयार किया गया बिसिस चार्ट होता है और आईसोगेनिक जो लाइन है वो सम चुम्बकिये नतिरेखा के नाम से जाना जाता है और एगोनिक जो लाइन है वो सुन चुम्बकिये नतिरेखा के नाम से नतिरेखा के नाम जो पृत्वी पर हलके शहलपदार्थ और भूमगत भारी शहलपदार्थों में पाया जाता है सम वह गती रहखा ये मौशमी मांचित्र पर न अस्तानों को मिलाने वाली रहखा है जहां पर पावन गती शमान पाई जाती है अगला है शम जंजा रेखा शमान तडित जंजा वाले अस्थानों को जोड़ने वाली मांचित्र रेखा है और अगला जो पॉइंट है शम बिकपाती रेखा ये शमान चुम्ब की हास वाले अस्थानों को जोड़ने वाली रेखा है तो दोस्तों ये रेखाओं से एक ना एक question आपके हर examo में मांचित्र की जो रेखाए है हर examo में लगवग एक ना एक आपको मिल ही जाता है तो यह देख लिया गया अब इसके बाद हम लोग देखते हैं कि अंटार्टिका अंटार्टिका का बिस्तरित योम संपूर जो मांचित्र बनाने में किस देश के उपगरों से सहायता मिली है यानि अंटार्टिका का जो बिस्तरित योम संपूर मांचित्र बनाया गया उसमें किस देश के उपगरों से सबसे ज़्यादा सहायता मिली है तो वह मिली है दोस्त गर बिस्तका पहला पर्मार्विजलिगर कुसे अस्तापीत तो वह अस्तापी थे दोस्तों रुश्रणी अगला पॉइंट कह रहा है कि ब्राजील ब्राजील का जो कहवा है ब्राजील का कहवा जिसे कोफी कहते हैं बागानों को क्या कहा जाता है तो फजेंडा के नाम से जाना जाता है ब्राजील कहवा के लिए परसिद है और वहां की जो बागान है उनको फजेंडा के नाम से जाना जाता है अगला पॉइंड है कि स janxtWar और से अमेरिका का उपागरे पर छेपन केंद्र जो है वो कहाँ इस्तित है वो Cape Kennedy फलोरिडा में इस्तित है अगला है बोलिपिया वो पेरू की पठार जो है वो कॉलम्बिया की पठार तिबद के पठार वो मेशको के पठार किस सरचना के उधारन है तो ये दोस्तों है अंतर परवतिय पठार सरचना के उधारन है अगला पएट हम लोग देखते हैं कि बिश की सबसे बड़ी जो प्रवाल भिक्ती है वो किस देश में है तो वो इसी अग्ला है पीशा की जो छुकी मीनार है वो किस देश में इश्थी थे तो वो इस देश में और अग्ला पॉइंट देखते हैं, हम लोग की एलेसी पाइलेस्, अदिक जो डाग घर की बात करें, पोश्ट आफंगे किस देश में हैं, तो सबसे ज़्यादा जो डाग घर हैं, वो अपने प्यारे भारत देश में है और अगला पॉइंट का रहा है कि विश्व भासा के रूप में कार करने के लिए बनाई गई एक कृतिम भासा का जो नाम है वो एस्पेरांटो है उसका क्या नाम है एस्पेरांटो यह विश्व भासा के रूप में कार करने के लिए जो किर्तिम भासा का नाम एस पैरांटो ध्यान रखीएगा अग्रा जो पॏंट है ग्रेंड कारिट फेखिएंड यह इक इस देश्च मिल्स इश्टैट जो है एक है यह इप इस तुरिछ ही है म्हांत वर प्रब्र समय कहां पर ऊमें इस्थीत तो तो फ़िएence कर दो ब्राजील में इसी थे दोस्तों अगला पॉइंट है कि विष्ट की सबसे गहरी गहराई पर इस्थित जो बिंद है वो कौन सा है तो विष्ट का सबसे गहराई पर इस्थित जो बिंद है वो मेरियाना गर्त के नाम से जाना जाता है जिसे चैलेंजर दीप में इसी थे यह मेरियाना गर्त या मेरियाना गर्त सबसे गहरा इस्तित बिंदों है और इंपोर्टेंट पॉइंट है कि पूछा भी गया है कई वार विविनिक जामों में अगला पॉइंट है कोरल रीफ जीवास पट्टी यह प्राया करक लों मकर रेखा कि मद्द तटिये छेत्रों में पाई जाती है आगला पॉइंट है वो कहरा है वह गहला बिस में जो सर्वाधिक भ्यक्तियों द्वारा बोली जाने वाली जो भासा है वो कौन सी है तो विश्व में सबसे अधिक बोली जाने वाली जो भासा है वो मंदारिन है जो की चीन की भासा है और इस सरबाधिक विक्चोल वारा बोली जाने वाली भासा है और नेक्स पॉइंट करा है ग्रांड बैंक ग्रांड वयंग कहा चतित है तो ग्रांड वयंग दोस्तों उत्तरी अमेरिका के पूर्बीतत पर इस्तित है Northern point है अगला point के रहा है कि वायोधाब सबसे कम का होता है तो वायोधाब जो है सबसे कम ग्रेश अरीतूर में वायोधाब सबसे कम होता है So Dog पॉइंट हम लोग देखते हैं अगला पॉइंट कर रहा है कि भोगोल में नौ नियतिवाद सिधान्थ बेर इंपोर्टन पॉइंट है यहां दखिएगा पूछा भी गया है नौ नियतिवाद के सिधान्थ किस ने किया तो यह किया था जी टेलर ने यानि जी का मतलब गृफ यह सबसे कि सबसे लंभी जो शॉरंग है वह कहां अवस्तित है तो यह दोस्तों इस सबसे कम जंसंख्या घंद वाला जो देश है वह कौन सा है सबसे में देशों का कुल रेल्वे लंबाइकी दृष्टिसे से सही और ओही करम अगर देखा जाए तो सबसे ज्यादा जो डे एमेरिका है उसके बाद चीन नंबर भारत का अस्थान आता है तो अगला पोइंट अगला रसा के वर सा Hello तीबर बर्सा कराते हैं वादल वो बादल होते हैं बर्सा अस्तरीव मेक के नाम से जाने जाते हैं और यह भी important point है पुछा किया है कई बार भी भी निक्जामों में अगला point कर रहा कि वाइव मार तो था वाइव यातायाद के विकास में किस देश का पहला अस्थान है तो वाइव मार और वाइव यातायाद के विकास में सबसे ज्यादा जो पहला अस्थान है वो है आपके इवेश्य का. सैंग राज अमेरिका का. next point हम लोग देखते हैं. और last point भी है. कहरा कि टर्की, टर्की जो है किन दो सागरों के मध इस्थी थे. तो तर्की दो सागरों के मध इस्थी थे और वो दो मध जो सागर है. वो एक काला सागर और भूमात सागर के हल में तर्की तर देस इस्तित है यह दो सागरों के सवाल ऐसे पोस रकता है कि यह त़ यह इसी तहे दोस्तो तर आपरीका महादिप में और कौन से परबत स्रेणी में आई से थे, तब बिट वाटर्ग, रेंड, जो परबत स्रेणी है, वहां इसे थे, अगला लाश्ट पॉइंट है, करा लाल सागर, लाल सागर एक उधारण है, किसीज का उधारण है, यह अच्छी द्रोनी का उधारण, बेरी बेरी इस इपोर्टन पॉइ प्रियावरन पारिश्ट की बहुत इंपॉर्टेंट आप यह और दो तिन चार लेक्चर में आपका परियावरन पारिश्ट की ओंलाइनर कंप्लेट हो जाएगा तो उन्हीं आप वाज करिए और आगे जो भी आने वाले एक्जाम में उसमें आप अच्छा स्कोर करें यह मेरी शुक्रामना है और मिलते हैं इस वीडियो के साथ तब तक दोस्तो नमस्कार जैहिंद और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अपने मित्रों के साथ